हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस सेशन में हम पुराना बेसिन के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। जितने भी पुराना बेसिन के रॉक आपको देखने को मिलते हैं सब दोस्तों प्रोटेरोजोइक एरिया में फॉर्मेशन हुए प्रोटेरोजोइक टाइम में। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रोटेरोजोइक बेसिन ये वाला area Kaladgi, Bhima, okay, then Vindhyan, Cuddapah, these are the main Proterozoic basin. तो चलिए दोस्तों इसी प्रोटेरोजोइक बेसिन के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। प्रोटेरोजोइक सेडिमेंट्री जो भी बेसिन थे दोस्तों दो भागों में डिवाइडेड है। कुछ दोस्तों पालियोप्रोटेरोजोइक के अंदर आते हैं और कुछ दोस्तों मेसो एंड नियोप्रोटेरोजोइक। जो पालियोप्रोटेरोजोइक वाला बेसिन होते हैं ना, ये दोस्तों हमारा लोअर पुराना ग्रुप भी हम बोलते हैं। इसी लोअर पुराना ग्रुप में आपको क्या क्या मिलेंगे दोस्तों, Bijawar and Sonrai basin, Harda inlier, Gwalior basin, Abujmarh basin and Papaghni. ये दोस्तों कुड़ापा का एक सब पार्ट है। ओके, डिफरेंट डिफरेंट एरिया में जैसे कि बुंदेलखंड में बिजावर, सोरनाई, ओके, बस्तर में अबुझमाड़, धरवार में दोस्तों पापाघानी। उसी तरह हमारा मेसो एंड नियोप्रोटेरोजोइक में आपको डिफरेंट डिफरेंट बेसिन मिल जाएंगे, जैसे कि Vindhyan, Chhattisgarh, Khariar basin, Ampani basin, Keskal basin, okay, Siganpar basin, okay, Chhetrapal basin, Indravati, Sabari, Pranhita and Godavari, Cuddapah, Kaladgi and Bhima basin. ये डिफरेंट डिफरेंट क्राटन में जैसे कि धरवार, बस्तर और बुंदेलखंड क्राटन में मिल जाएंगे। ये दोस्तों हमारा मेसो एंड नियोप्रोटेरोजोइक बेसिन के अंदर आते हैं। जो पालियोजोइक, पाली, सॉरी, पालियोप्रोटेरोजोइक बेसिन है दोस्तों, इसको हम स्टडी करेंगे। पहला आता है बिजेवार बेसिन। ये दोस्तों सैंडविच के शेप में Bundelkhand and Bundelkhand granite and Vindhyan sediment के अंदर रह, आपको देखने को मिलेगा। इसका दोस्तों जो लॉन्ग है, आ, मतलब कि, आ, ये दोस्तों आपका इसका trend east north east west south west for about hundred kilometre long with a four to twenty kilometre width from Ken river in the east to Sonari river in the west. यही था दोस्तों हमारा बिजेवार बेसिन। सोनारी बेसिन क्या है दोस्तों, it is twenty eight kilometre long and five kilometre width. It is east west trending and दोस्तों ये कहाँ पे रहता है कि बिजेवार बेसिन का वेस्ट पे ही। उसके बाद हरदा इनलियर, जो कि दोस्तों हरदा एरिया पे एक्सपोज है। विंध्यान सक्सेशन एंड इंडिया, जो इंडिया का डेक्कन ट्रैप है उसी के आसपास आपको ये देखने को मिलेगा। उसके बाद हमारा Gwalior basin, it extend east to west about 80 kilometre with a width of 25 kilometre near Gwalior to the north of Bundelkhand granite. It is almost 20 kilometre north west of Bijawar basin. Okay, उसके बाद दोस्तों अबुझमार बेसिन। अबुझमार इसका नेम क्या है दोस्तों, अननोन हिल। अबुझमार का मतलब अननोन हिल।
In the remote Bansal region cover an area of three thousand square kilometre. यही है दोस्तों हमारा अबुझमाड़ बेसिन। पापाघानी दोस्तों आपको पता ही है, कुड़ापा सब सब मतलब कि सब बेसिन है। ओके, कुड़ापा बेसिन के अंदर ही आता है। ये भी दोस्तों पालियो प्रोटोजोइक हमारा एक बेसिन है। अब देखेंगे हम कुछ meso and neo Proterozoic basin. ये जो मेसो प्रोटेरोजोइक बेसिन आप मतलब कि अपर पुराना बेसिन इसको भी हम बोलते हैं। यहाँ पे पहला आता है, सबसे बड़ा बेसिन है हमारा Vindhyan, this is largest Purana basin. Okay, तो it is sickle celled east north east trending, situated near the Vindhyan craton. It includes four group, Semri, Kaimur, Rewa, Bhandar, S K R B. दोस्तों इनका थिकनेस भी आप देख सकते हैं three to four thousand four hundred metre Kaimur का, रेवा का दोस्तों hundred to three hundred metre and Bhandar का दोस्तों thirteen hundred to one thousand one thousand fifteen hundred metre. तो सिंक्लेरियम शेप में आपको ये स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा और थोड़ा सिकल शेप भी आपको देखने को मिलेगा। और विंध्यन सेडिमेंट उसका एज अगर देखेंगे दोस्तों sixteen hundred to seventeen twenty million year. Stromatolite आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा दोस्तों। वैसे पालियोजोइक में, सॉरी प्रोटोजोइक में इतना फॉसिल कंटेंट नहीं थे, फिर भी आपको स्ट्रोमाटोलाइट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यही है दोस्तों हमारा विंध्यन बेसिन जो कि सेंट्रल इंडिया पे प्रेजेंट है। ये नीचे में आपको डेक्कन ट्रैप मिल जाएगा, ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ ये दोस्तों आपका चित्रकूट एरिया, ओके, जबलपुर एरिया आप देख सकते हैं दोस्तों। यही टोटल जो ये एरिया क्या है दोस्तों, बेसिनल एरिया है। ओके, उसके बाद छत्तीसगढ़ बेसिन, छत्तीसगढ़ एरिया पे ये बस्तर क्रेटन के अंदर it covering about thirty six thousand square kilometre and it is situated on the northern edge of Bastar craton. Northern के साइड पे आपको बस्तर का देखने को मिल जाएगा। लिथोस्ट्रेटिग्राफी अगर देखेंगे दोस्तों, सिंगोरा ग्रुप है, चंद्रापुर ग्रुप है एंड रायपुर ग्रुप है। थिकनेस आप देख सकते हैं, सबसे ज्यादा थिकनेस दोस्तों रायपुर ग्रुप का ही है। लिथोलॉजी अगर हम देखेंगे दोस्तों, feldspathic arenite, arkose, basalt conglomerate, sandstone, dolomite shale and limestone आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हाँ दोस्तों, एविडेंस ऑफ लाइफ में माइक्रोबायोटा इंक्लूड प्रोकायोटिक साइनोबैक्टीरिया और कुछ दोस्तों अनआइडेंटिफाइड अल्गी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ये छत्तीसगढ़ कहाँ पे है, बस्तर क्रेटन के नॉर्दर्न टॉप पे। ये आप देख सकते हैं दोस्तों छत्तीसगढ़ बेसिन। ओके, रायपुर एरिया में बहुत अच्छे से ये एक्सपोज हुआ है। ओके, ये बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग। ओके, इसके बाद दोस्तों हमारा Khariar basin. It is actually irregular in shape, oval shape basin occupying the north south trending of Nayagarh and Khariar plateau. It covering about 1500 square kilometer and containing 1000 meter thick sediment. Sediment are also called as Pairi group. इसका थिकनेस आप देख सकते हैं 600 to 1000 meter. Stromatolite indicate lower to upper Riphean age, but no radiometric data are available. दोस्तों नेक्स्ट है हमारा अंपानी बेसिन। अंपानी बेसिन दोस्तों हमारा एरिया कितना है? 220 square kilometre on a small plateau south of which is place south of Khariar near the Ampani. It consists of 280 meter thick sandstone and shale sequence. The sediment are dome up around hornblende granodiorite at Khaligarh, which is thought to be intrusive in nature. ये अंपानी बेसिन के बाद हमारा नेक्स्ट जो बेसिन आएगा वो है दोस्तों हमारा Indravati basin. The Indra basin is also a irregular rhomboid basin. It covering an area about 900 square kilometer and it lithology content orthoquartzite shale carbonate sequence of about 500 meter thick on the average. Cement grade limestone आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Dolomite also here an economic economic mineral. दोस्तों Indravati group is famous for cement production. उस एरिया पे आपको देखने को बहुत सीमेंट फैक्ट्री देखने को मिल जाएगी क्योंकि यहाँ पे लाइमस्टोन बहुत ही ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं, उसी से दोस्तों हमारा सीमेंट बनता है। उसके बाद हमारा दोस्तों Sabari basin. It is a triangular basin of 700 square kilometre. It consist of Sabari basin consist of basalt conglomerate and orthoquartzite. It is overlain by cream to grey color limestone and followed by a purple to grey color shale. Next दोस्तों हमारा Pranhita and Godavari basin. It occur in two parallel northwest southeast trending sub basin situated at the junction of Dharwar and Bastar craton. दोस्तों धरवार के नॉर्थ पार्ट एंड बस्तर के साउथ पार्ट में आपको ये प्रणीता गोदावरी जो रिवर आपको देखने को मिलता है वहीं पे ही दोस्तों इसका एरिया है। Okay, it develop after amalgamation of the craton in Paleoproterozoic. जो धरवार और बस्तर का अमालगमेशन थोड़ा बहुत हुआ है दोस्तों प्रोटेरोजोइक में, पालियोप्रोटेरोजोइक में, उसी के कारण दोस्तों प्रणीता एंड गोदावरी बेसिन का डेवलपमेंट हुआ है। The western sub basin is called Pakhal belt and the eastern sub basin is called Albaka belt. The PG basin means ki Pranhita and Godavari basin extend for a length of 400 kilometer with a width of 100 kilometer. It includes the width more than equal to 40 kilometer for the Godavari graben of Gondwana sediment. It occurring in the middle and separating the two sub-basin. The aggregate thickness of the sediment of the Pranhita Godavari basin is estimated at about 6000 meter. Divided into four major groups, namely Mamampalli, Mulug, Penganga and Sulavi, and they are separated by unconformity. Next one is Kudapa basin. Kudapa भी दोस्तों लोअर पुराना basin, crescent shape, easterly concave, north south trending, cover an area of 44,000 square kilometer in the east of central part of Dharwar Craton. It is characterized by quartzite, carbonate, shale, diamond, सब कुछ दोस्तों यहाँ पे आपको लिथोलॉजी मिल जाएगा। Mainly quartzite and sandstone, sorry mainly quartzite, limestone and sandstone आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। The west of the west half of the basin is undeformed and consist of four sub basin, Papagni, Kurnool, Srisailam, Palnadu. यहाँ पे भी दोस्तों आपको स्ट्रोमाटोलाइट देखने को मिल जाएगा। ये दोस्तों कुड़ापा बेसिन कैसे क्रिसेंट शेप में आप देख सकते हो। नालामलाई फोल्ड बेल्ट यही है। ओके, बहुत ही फेमस बेसिन है। यहाँ पे Cheyyar formation famous for diamond. Then दोस्तों हमारा Kaladgi basin, Kaladgi basin east west trending पे है दोस्तों। Irregular basin cover an area of 8300 square kilometre. The older succession of Kaladgi basin is called Bagalkot group that correspond to the Kudapa supergroup. The upper succession is also called Badami group. दोस्तों कालादगी का अपर जो सक्सेशन है उसको हम बादामी ग्रुप बोलते हैं, and also it is equivalent to Kurnool group. Bagalkot group is divided into lower Lokpur subgroup and upper Simikeri subgroup. यहाँ पे दोस्तों आपको रिपियन एज का कुछ माइक्रोस्टोमाटोलाइट देखने को मिल जाएँगे। बादामी ग्रुप यहाँ पे दोस्तों आपको मिल जाएगा, कुछ ट्रेसेस फॉसिल आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। उसके बाद भीमा बेसिन, भीमा बेसिन दोस्तों अपर पुराना में देखने को मिलता है। It is also irregular north east trending, consist of dominantly of limestone, cover an area of 5200 square kilometre. It is situated to the north west of Kudapa basin and north east of Kaladgi basin.
The thickness of average sediment thickness is 270 meter, well known for its large reserve of limestone and newly discovered uranium occurrence in near Gogi. Sediment are practically horizontal but disrupted along the transverse fault. यही है दोस्तों हमारा भीमा बेसिन, आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रेंडिंग नॉर्थ ईस्ट है। ये देखिए दोस्तों ट्रेंडिंग ऐसे है, नॉर्थ ईस्ट को ट्रेंडिंग हुआ है। ओके, इसका जो एरिया है दोस्तों 5200 स्क्वायर किलोमीटर। तो यहाँ पे जो इकोनॉमी मिनरल मिलता है बिंदियान कुरनूल में आपको डायमंड मिल जाएगा, पायराइट विजयगढ़ में, लोअर कैमूर में, कोल दोस्तों सेमरी एंड कैमूर में आपको मिल जाएगा, लाइमस्टोन, लाइमस्टोन दोस्तों Son valley in Bihar and UP, Rewa in Jabalpur, Guntur area में आपको मिल जाएगा। बिल्डिंग एक डेकोरेशन, डेकोरेशन जो स्टोन है दोस्तों वो पालनाड में एरिया में दोस्तों मिल जाएगा। Glass and some Vindhyan sandstone near Allahabad, यहाँ पे आपको यूपी एरिया में दोस्तों ग्लास सैंड देखने को मिल जाएगा। बहुत ही उसका कॉस्ट ज़्यादा होता है दोस्तों। ओके, यही था दोस्तों हमारा पुराना बेसिन। पुराना बेसिन में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको इतना जस्ट याद रखना है कि पुराना बेसिन अपर पुराना एंड दोस्तों आपका लोअर पुराना। अपर पुराना में आपको जो भी मेसोप्रोटेरोजोइक बेसिन बताया गया, meso and neo, meso and neo Proterozoic, ये दोस्तों हमारा ओनली ये दोस्तों पालियोप्रोटेरोजोइक। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कुड़ापा मिल जाएगा और यहाँ पे आपको कुरनूल मिल जाएगा और लोअर विंध्यान अपर विंध्यान दोस्तों यहीं पे ही लोअर विंध्यान, ये दोस्तों upper and lower Vindhyan. Okay, यही है दोस्तों यहाँ पे इम्पोर्टेंट इकोनॉमी इम्पोर्टेंस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि डायमंड, पायराइट, कोल, बहुत ही इकोनॉमी इंपॉर्टेंस यहाँ पे मौजूद है दोस्तों प्रोटेरोजोइक बेसिन में। ओके, अ, सबसे ज़्यादा यहाँ पे आपको डायमंड, लाइमस्टोन ज़्यादा ही ज़्यादा, क्वार्जाइट, पायराइट ज़्यादा ही ज़्यादा मिलेगा दोस्तों। ओके, आज के लिए इतना ही, thank you.